समाज में कई लोग ऐसे भी हैं जो अपना दुख दर्द भुलाकर दूसरों को खुशियाँ देने का प्रयास कर रहे हैं। नाहन में एक ऐसे ही समाज सेवी है सरबजीत सिंह, जो पिछले पंद्रह वर्षों से गरीब परिवारों को हर महीने मुफ्त राशन दे रहे हैं। सरबजीत सिंह शिक्षक के पद पर तैनात थे, लेकिन दोनों आँखों की रोशनी खो देने के बाद उन्होंने नौकरी छोड़ दी और समाज सेवा के कार्य में जुट गए। सरबजीत सिंह ने नाहन में लगभग 20-25 लोगों की एक टीम बनाई है, जो घर घर जाकर गरीब परिवारों को राशन बांटते हैं। हमारे नाहन संवाददाता सतीश शर्मा ने सरबजीत सिंह से बातचीत की।
इस वक्त हमारे साथ मौजूद है सरबजीत जी, जिनकी एक बड़ी पहचान एक समाज सेवी के रूप में। और आपको ये बता दें कि पिछले लंबे समय से सिरमौर जिला की अगर हम बात करें तो ज़िला मुख्यालय नाहन से इनकी सेवाएं चलती है और आज दर्जनों की संख्या में महीने भर के भीतर लोग इनकी सेवाओं का लाभ उठाते हैं। इनसे सीधी बातचीत करेंगे। सरबजीत जी, सबसे पहले तो स्वागत आपका दूरदर्शन।
नमस्कार जी, सत श्री अकाल जी।
सर, जानना आपसे ये चाहेंगे, एक समाज सेवी के रूप में आपकी पहचान, कब से समाज सेवा का कार्य ये शुरू किया था?
बेसिकली जो मैं टीचर ਬਣਿਆ जी, है ना, सबसे बड़ी सेवा समाज में टीचर की होती है जी, समाज सेवा। जो टीचर होता वो बच्चे को जो मर्जी बना सकता। पहली बात तो हम बच्चों को बहुत ज़्यादा डीमोरलाइज करते हैं, तू नालायक है जी, तू कुछ नहीं बनेगा। सबसे पहली जो सेवा वहाँ से स्टार्ट हुई जी मेरी। पर फिर 2007 में मेरे को आइज़ प्रॉब्लम आ गई, तो फिर मैंने स्कूल रिज़ाइन करके तो मैंने एनजीओ सेवा शुरू कर ली जी फिर।
बिल्कुल, 2007 में आंखों की रोशनी की चली गई थी, उसके बाद शिक्षा जगत में अपनी सेवाएं जारी नहीं रख पाए, पर समाज सेवा की जो भावना है और प्रबल होती गई। और जहाँ आप ये जानना चाहेंगे, मौजूदा समय में क्या-क्या सोशल एक्टिविटीज़ आपकी चल रही है? नाहन की अगर हम बात करें तो नाहन में कब आपने सेवाएं शुरू की थी और मौजूदा समय में किस-किस तरीके से समाज सेवा में भागीदारी सुनिश्चित?
हाँ जी, हाँ जी, जैसे पहले हमने मेडिकल कैंप लगाया जी नाहन में, तो हमने देखा भी जैसे मेरे को आइज़ प्रॉब्लम है, अब मेरे को पता भी आइज़ की कीमत क्या, जैसे हम भगवान का धन्यवाद नहीं करते भी भगवान ने इतना कुछ दिया हमारे को, है ना जी। तो जब मेरे को आइज़ प्रॉब्लम हुई तो मेरे को ज्ञान हुआ भी आइज़ बहुत बड़ी चीज़ है। पर हिमाचल में क्या था, जब मेडिकल कैंप लगाए तो वहाँ देखा लोगों को भी, उनको आइज़ के बारे में पता ही नहीं था कुछ भी जी। जब उनकी आइज़ या कैंप लगाए, मेडिकल कैंप लगाए, तो वहाँ पे फिर देखा भी इनको खाने की भी ज़रूरत है, उनको पूछा भी आपको क्या चाहिए भी, फिर देखना भी हमने देखा भी खाने की बड़ी ज़रूरत है जी। फिर उसके बाद हमने रोटी बैंक शुरू किया आज से पाँच साल पहले जी, पाँच छः साल पहले। तो उसके साथ साथ जैसे गरीब लड़कियों की शादी होगी और जैसे कोई एजुकेशन बच्चा पढ़ना चाहता जी, उसको एजुकेशन के लिए मोटिवेट करना और हेल्प करनी फाइनेंशियली जी।
महीने में आप 45 से 50 परिवार को हर माह राशन पहुंचाते हैं, कैसे लोगों को आपने चुना?
हाँ जी, हाँ जी। गुरबाणी में आता अकली कीजै दान अकली पाइयै मान। जो दान है वो भी अकल से करना चाहिए जी। तो इसके लिए हमारे को थोड़ी मेहनत करनी पड़ती है ग्राउंड लेवल पे। तो ग्राउंड लेवल पे जाके जैसे हमारे दिलीप सिंह जी हैं और काफ़ी टीम है बड़ी, वो डोर टू डोर जाके देखते हैं भी जो सबसे ज़्यादा नीड नीडफुल आदमी है कौन, भी जिसको सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। जैसे विडोज़ हो गई, कोई आदमी हैंडीकैप्ड है जिसका मतलब कोई साधन है ही नहीं भी वो रोज़गार या कोई साधन भी जहाँ से पैसे कमा सके जी, तो फिर वो परिवार चुन के उनको हम फिर रोज़गार भी देते हैं भी ताकि हमारे पे डिपेंडेंट ना रहें। जब उनको वो रोज़गार का पैसे आएंगे तो हमारे को अच्छे अच्छे इंसान है, बहुत बहुत अच्छे अच्छे इंसान है वो जो अपने आप बोल देते हैं भी हम अब हमारे को खाना नहीं चाहिए जी।
तो आपके साथ कितनी टीम काम कर रही है और कैसे, क्योंकि बड़े लोगों तक अप्रोच आप लोग करते हैं, कैसे उन लोगों तक आप पहुंचते हैं?
हाँ जी। देखो, जो अच्छा काम होता है ना, जब कहते हैं अच्छा काम हम चलते हैं तो कड़ी अपने आप जुड़ती चली जाती है जी। तो जो हमारे साथ टीम तो बहुत अच्छी पढ़े लिखे बच्चे हैं सारे, कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, मेरे काफ़ी स्टूडेंट भी हैं उसमें जो, क्योंकि मैंने स्कूल टाइम से बच्चों को मोटिवेट किया भी हमारे को जो मनुष्य जन्म मिला है इसको अच्छे काम करना चाहिए जी। समय वैसे भी बीत जाएगा, गलत काम जब करो जब अच्छे काम ख़त्म हो जाएं, हमारी ज़िंदगी ख़त्म हो जाएगी पर अच्छे काम ख़त्म नहीं होएंगे जी। तो काफ़ी टीम, बड़ी अच्छी टीम है हमारे साथ, जो उनकी ड्यूटीज़ हैं अलग अलग ड्यूटीज़ हैं जी, तो वो सारी ड्यूटी अपने आप पूरी करते हैं जी।
आ, बिल्कुल, तो ये थे सरबजीत जी जिन्होंने पहले शिक्षा जगत में अपनी सेवाएं दी और उसके बाद जो है समाज सेवा के रूप में जो अपनी सेवाएं आगे बढ़ाई, तो निश्चित तौर पर समाज के लिए सरबजीत सिंह जी एक जो वो प्रेरणा बनकर सामने आए। दूरदर्शन समाचार के लिए सिरमौर जिला मुख्यालय नाहन से सतीश शर्मा।